अब अपन HCP के अंदर टी वॉइड O void निकालते हैं। थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाना है तो टेंशन मत लेना, ठीक है, बताऊंगा मैं सारा, समझ में आएगा। Locating T void and O void in HCP. So देखो ये लेयर ए हो गया, ये लेयर बी और लेयर सी, देखो याद है एक ही तरह होता है। A B A B type of packing से मिलता है HCP. वापस देखो ए लेयर, फिर अपन ने बी लेयर रख दी, ठीक है, यहाँ, और फिर देखो सेम ए के ऊपर, बट थोड़े मैंने साइड में बनाया तो देखे भाई, ठीक है। So A B A B type packing से अपन को मिलता है HCP. अब इसके अंदर देखते हैं अपन टी वॉइड वगैरह कहाँ है, टी वॉइड और O वॉइड कहाँ है। सो, पहले देखो अपन कौन से एटम से बना रहे हैं अपना HCP। ये एक एटम, ये देख रहा है बीच में लेयर नंबर टू में, ये लेयर नंबर टू में ये वाला एटम थ्री, लेयर नंबर टू में देखो एटम दिख रहा है पीछे, लेयर नंबर टू में ये वाला एटम जो है ये एटम नंबर टू हो गया। फिर ये बीच के तीन एटम हो जाएंगे जो HCP बनाते हैं, याद है, एक लेयर, दूसरी लेयर, तीसरी लेयर होती है। पहले लेयर में कितने होते हैं, सात, दूसरे में तीन, फिर सात, फिर अपने ये सात हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और बाकी सात कहाँ होंगे, नीचे, सात नीचे, ये तीन देखो रेड वन टू थ्री और सात ऊपर, तो अपना ये HCP बन गया जो मैंने यहां दिखाया। समझ में आ रहा है? फिर अब मैं बोल रहा हूं फोकस करो, एक दो तीन चार पांच और ये छठवें एटम को देखो, ये दो एटम तो यूनिट सेल का पार्ट है, ठीक है, ये बाहर वाले का पार्ट है, ये तीन एटम के ऊपर ये तीन एटम रखे हैं, और देखो बताया था ये तीन के ऊपर इस तरीके से तीन रखते हैं तो यहां जो बीच में स्पेस होता है ये क्या देता है, अगर थ्री डी में देखेंगे तो तीन के ऊपर तीन रखा है, देखो इस तरीके से, ठीक है ना, तीन और ये तीन, देखो मैंने सेम पढ़ाया था, जब इस तरीके से अरेंजमेंट होता है तो बीच में जो स्पेस आएगा ये वाला, ये क्या देता है अपन को, O वॉइड। तो देखो O वॉइड, यहां भी O वॉइड, यहां भी O वॉइड होगा। अब देखो ये जो तीन O वॉइड हैं, ये लेयर अगर लेयर वन नीचे वाली है, फिर लेयर टू है, फिर लेयर थ्री है, तो लेयर टू और लेयर थ्री के बीच में ये तीन O वॉइड, फिर लेयर वन और लेयर टू में भी तो होगा सेम नीचे, समझ में आ रहा है? तो लेयर वन और लेयर टू के बीच में भी होगा तीन, तो तीन यहां और तीन नीचे होंगे, छह हो जाएंगे। पहले देखते हैं ये कैसे बन रहा है, देखो और अच्छे से ये कैसे बन रहा है, देखना इन तीन एटम को और ये तीन एटम देखो, वैसा है कि नहीं, देखो तीन एटम के ऊपर तीन एटम रखा है, ये तीन एटम के ऊपर तीन एटम रखे हैं, समझ में आ रहा है? ठीक है, तो इस तरीके से अगर रखते हैं तो बीच में क्या मिलता है अपन को, O वॉइड। और देखो ये O वॉइड जो है, देखो यूनिट सेल बनाएंगे तो ये वाला पार्ट आएगा, ये वाला बाहर वाला पार्ट नहीं आएगा, ये सब यूनिट सेल में आएगा, ये पूरा आएगा यूनिट सेल में। तो दिख रहा है ओ पूरा का पूरा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, समझ में आ रहा है? सो ओ का फुल कंट्रीब्यूशन होगा इस ओ का। तो तीन तो यहाँ हो गए, ठीक है, तीन ऊपर तीन नीचे, दिख रहा है। तो ये अपना लेयर नीचे वाले दो लेयर नंबर वन और टू के बीच में हो गया, ये टू और थ्री के बीच में हो गए। तो यहाँ तीन ओ वॉइड, यहाँ तीन ओ वॉइड और फुल कंट्रीब्यूशन, तो कितने ओ वॉइड हो गए एफसीसी यूनिट सेल के अंदर? छह। इज दिस क्लियर? और छह अपने देखा भी था भाई, वहाँ से भी देख लिया था डायरेक्ट पर यूनिट सेल कितने एटम है उससे छह ही आ रहा था, बट यहाँ साफ साफ दिख गया छह ओ वॉइड हैं पर unit cell in HCP. अब टी निकालते हैं, ठीक है। सो छह O void in HCP unit cell. अब देखो टी वॉइड देखते हैं, तो देखो ये अपना पहले अपना HCP बना लेते हैं। ये सात एटम, ये तीन एटम बीच वाले और सात एटम पीछे होंगे ये, ठीक है। टी वॉइड ढूंढते हैं, मैं बोल रहा हूं यहां टी वॉइड है, ठीक है। ये तीन एटम के ऊपर बीच वाला एटम रखा हुआ है कि नहीं, तो अंदर, तो इन चारों से मिलके जो बनेगा वो क्या मिलेगा? टी वॉइड। देखो खाली स्पेस दिख रहा है, ये ओ नहीं है, ये कौन सा है? टी वॉइड। फिर यहां भी टी वॉइड, यहां भी टी वॉइड, और तीन पीछे भी तो होंगे। ये अपन ने देखा है लेयर टू और लेयर थ्री के बीच में सपोज, तो लेयर वन और लेयर टू के बीच में भी होगा। समझ में आ रहा है? सो देखो यहां, क्योंकि ये जो बताया अपने स्टार्टिंग में पढ़ा था, ये वाला जो एटम है इन तीनों के ऊपर रखा होता है, तो बीच में टी वॉइड मिलेगा। फिर ये जो एटम होता है वो इन तीनों के बीच में रखा होता है, इन तीनों के बीच में, तो यहां। फिर ये वाला जो एटम होता है इन तीन के ऊपर रखा होता है, बीच में मतलब तीनों के बीच में जो स्पेस होगा उसके ऊपर, तो टी वॉइड यहां मिलेगा, टी वॉइड यहां मिलेगा, तीन टी वॉइड ऊपर मिलेगा। और साफ साफ दिख रहा है ये पूरा का पूरा यूनिट सेल के अंदर आ रहा है फुल कंट्रीब्यूशन। कितने हो गए? छह। अब लगेगा सर वहां तो बारह आया था, अभी तो छह आया। हाँ, क्योंकि हमने सारे टी वॉइड नहीं देखे हैं अभी, और भी टी वॉइड हैं, देखते हैं कहां पर। सो, और टी वॉइड कहां है? ये जो एटम रखा हुआ है ना एकदम बीचों वाला, इसके ऊपर, मतलब यहां पर देखेंगे तो इसके अंदर। क्यों? क्योंकि ये एटम रखा है, ये देखो लेयर टू का वन टू थ्री इनके ऊपर ये जो रखा हुआ है, ठीक है, अपना ये रखा हुआ है अपन ने फेस सेंटर इन तीनों के ऊपर, ये तीन जो रेड वाले हैं ना इनके ऊपर रखा हुआ है। तो इस और इसके बीच में भी तो आएगा एक टी वॉइड, और एक टी वॉइड सिमिलरली ऊपर आएगा यहां पर। इज दिस क्लियर? तो छह तो थे ऑलरेडी, दो और आ गए। इज दिस क्लियर? मतलब यहां पर इस एटम के नीचे और फिर जो पीछे वाला एटम होगा उसके अंदर।
क्योंकि ये एटम एक दो तीन के ऊपर रखा है, क्योंकि ये एटम तीनों रेड वाले के ऊपर रखा हुआ है। ऊपर मतलब जो बीच में है उस पर रखा हुआ है स्पेस, टी वॉइड बन रहा है। सिमिलरली ये एटम इन तीनों के ऊपर हो जाएगा, तो दो टी वॉइड और हो गए, कितने हो गए, छह प्लस दो आठ हो गए। अभी भी मिसिंग है मतलब और, क्योंकि वो कहाँ है देखो यहां पर, ये जो कॉर्नर आ रहा है ना HCP का, हर कॉर्नर के नीचे है, ठीक है। मतलब क्योंकि ये जो एटम है वो किसके ऊपर रखा है, देखो एक जो बीच वाला लेयर है, एक दो तीन इनके ऊपर रखा हुआ है, समझ में आ रहा है। सो यहां टी वॉइड, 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 ये टी वॉइड यहां पर आ रहा है, समझ में आ रहा है। मतलब ये लेयर ये लेयर के बीच में आ रहा है, यहां भी आएगा, ये लेयर और ये लेयर के बीच में आएगा। और ये दिख रहा है ये टी वॉइड जो होगा वो देखो इस unit cell में तो आएगा, इसमें भी आएगा, यहां भी आएगा। तो ये जो टी वॉइड अब बन रहे हैं वो तीन में शेयर होंगे। Is this clear? सो पहले होंगे कितने इस तरीके के टी वॉइड, ये तो हो गए अपने लेयर टू और लेयर थ्री के बीच में छह, फिर लेयर वन और लेयर टू के बीच में भी होंगे छह, छह छह कितने हो गए बारह, but contribution one by third है, तो twelve into one by three कितना हो गया फोर, और एट प्लस फोर कितना हो गया ट्वेल्व, सारे मिल गए। वन बाई थ्री कॉन्ट्रीब्यूशन आएगा, समझ में आ रहा है। तो six plus two plus twelve, one by three twelve आएगा। So twelve T void in HCP unit cell. अब अपन ने पहले ही देख लिया था कि बिना इतना स्ट्रक्चर बनाए कि छः और बारह होने चाहिए, छः O वॉइड होने चाहिए और बारह टी वॉइड होने चाहिए। तो वो अपन ने जितना टी वॉइड और O वॉइड देखना है जहां जहां सारे देख लिए। तो अपना voids भी हो गए, कैसे होते हैं, कहाँ कहाँ होते हैं।